अल्सितात आंके सब्सक्राइक्टि कुरते हुएं थी टिर्टिव को डिए फ्रेक्षिम काें हैं नल्चकार में तो प्रेक्षिन एकशारी बनाद बने असारी मिल्चकि चुमरी कुर्ण तल्च काई कुलिए कर्षे बनी 3 upon 20 ठीक है solution then again question हमेशा क्या करते है LCM डी नॉमिनेटर का लेते हैं जो नीचे हमारे पास value होती है 5 and 20 calcium लेंगे यह देखें ठीक है 51005 54020 and 41004 544 को multiply किया 20 यह आ गया ठीक है 20 अब हमारे पास जो उपर 4 और 20 के उपर 4 and 3 लिखे है वो कैसे आया अब next step क्या है first में LCM लेते है second में अब देखें अब हमारे पास क्या है ठीक है first value multiply by LCM का answer then second value multiply by LCM का answer इस तरह करके first value 1 upon 5 multiply by 20 मैंने आपको बताया था उपर नीचे cutting होती है हमारे पास ठीक है आमने सामने multiplication होती है ठीक है 5105 and 5 4s are 20 cut हो गया 4 1s are 4 गया आगया 4 हमारे पास then 20 1s are 20 20 1s are 20 and 3 1s are 3 4 and 3 7 ठीक है 7 upon 20 हमारे पास क्या आगया answer ठीक है यह हो गया हमारे पास question number 1 ठीक है आप question number 2 करते हैं हमारे पास mixed यह कौन सी यह जो हमारे पास 1 upon 5 लिखा यह होगी हमारे पास improper fraction ठीक है ठीक है mix fraction में कैसे लेके जाते हैं 10 9s are 90 90 में 1 plus कि 91 निच्चो यह denominator को जो हमारे पास side पे numbers से multiply करेंगे और उपर वाले में plus कर देंगे 10 9s are 90 90 plus 1 91 5 3s are 15 1 16 upon 5 ठीक है 15 4s are 60 60 and 1 61 यह आगे हमारे पास improper fraction इसके बाद नेक्स स्टेप क्या होता है दीन और मिनिटर्स का क्या करते हैं लेते हैं लेते हैं 10 5 & 15 का LCM लेंगे ठीक है 10 5 5 2s are 10 5 1 0 5 5 3s are 15 then 2 say 2 1 0 2 ठीक है 3 नहीं आता तो कि टेबल में उसको चोड़तेंगे नेक्स स्टेप में उसको 3 से करेंगे अब इन्ते उनों को multiply किया 30 हमारे पास आगया 30 अब वह हम करेंगे first value multiply by LCM cancer second value multiply by LCM cancer third value multiply by LCM cancer ठीक है साब से first is 91 upon 10 91 upon 10 multiply by 30 10 1s are 10 10 3s are 30 अब 91 को 3 से multiply करेंगे तो हमारे पास आजएगा 273 second हमारे पास 96 ठीक है sorry 16 upon 5 16 upon 5 multiply by 30 यह देखें 5105 560 30 ठीक है 16 को 6 से multiply करेंगे तो हमारे पास क्या आजएगा 96 लास्ट है 61 upon 15 यह हमारे पास 15 मांदा 15 15 टूजा 30 यह कट होगे अब आमने सामने जो है सिक्स्टीवान टूजा 122 ठीक है अब इन तिनों को प्लस करेंगे प्लस करने के बाद हमारे पास आ गया 491 upon 30 अब उकर वाली वैल्यू बढ़ी है आजए ना हमारे पास सम क्या करेंगे डिवाइड करेंगे 491 अंदर लिखा 30 थर्टी वाइट थर्टी वन जा थर्टी ना थर्टी ना गया वन हमने नीचे उतारा 36 तरह 180 रेक ठिवाइड करेंगे मारे पास क्या आग या आप इस ये न दिनों को निखने कैसे निची वाला वड्ट ऊपर चला लेंगा उपर वाला साइड पें जाइड वाला नीचे मीज 1160 अपॉन 30 ठीक है यह देखें 1160 अपॉन 30 हमारे पास आंसर आ गया ठीक है यह हमारे पास होगी टू इक्जेंपल यह नंबर थाड एक्जेंपल है यह रपोन 46 471 रूपान टूर्म नमीटेर का यह है मंलियंगे यह तो घीक्शं़ के आ लिए जान गया ओं हमारे पास कि ए सेंट गएं सेन ऒल्लश मल्टिप्लाइबर एसे करेंगे ठीक है हमारे पास आगया 56 plus 60 plus 35 divided by 70 इनको plus किया तो हमारे पास आ गया 151 upon 70 अब 151 हमारे पास बढ़ा है तो हम क्या करेंगे इसको डिवाइड करेंगे 151 अंदर लिखा 70 by 72 और 140 151 मैं से 140 माइनस करेंगे तो हमारे पास remaining क्या आएगा alignment ठीक है अब जिस तरह मैंने आपको बताया था कैसे इस circle को complete करके लिखते हैं वैसे लिखेंगे alignment उपर चाह जाएगा two side and 70 नीचे ठीक है यह देखें अब यह तीना example हो गए तीन questions हो गए ठीक है इसके remaining parts आप लो खुद करेंगे अब करते हैं question बागी question जो हमारे थे question 123 अब वो attempt करते हैं है क्योंकि हमें पहले लेना आना पता ही नहीं था ठीक है directly हम blank solve नहीं कर सकते हैं अब हमने LCM लेकर इसको solve करना है then इसका answer आजाएगा blank के हमारे पास two four upon five plus five upon three ठीक है इसके बाद इसको solve करके हमारे पास answer आएगा ठीक है आप लोग हर blank को solve करके answer लिखेगा two seventeen upon fifteen ठीक है यह हमारे पास answer है solve करके लिखने से क्या होगा आप लोग भी practice हो जाएगी ठीक है बीच में आएगा ठीक है इसको solve करें तो हमारे पास answer क्या आ जाता है twenty one upon ten ठीक है तो कौन सा number है हमारे पास ठीक है nine upon ten ठीक है अब next देखे डी two three upon four plus one upon five ठीक है इसको solve करें दीनो मेटर स्कैल्सियम लें ठीक है जिस्टारा question four के steps से इस तरह सी के step करनी है तो हमारे पास answer आ जाएगा one thirty seven upon sixty अब e वाली पर आए यह हमारे पास क्या है three upon five minus six upon fifteen and minus one upon ten ठीक है नीचे डीनो मेटर स्कैल्सियम लेके cm हमें वही चीज़ करनी है हमने वैसे plus किया यह minus का sign है को minus करेंगे हमारे पास answer आ जाएगा one upon ten ठीक है यह five blanks है आप लोगों इसको खुद से भी solve करके करना है अब आजा question two पर question two हमारे पास state whether the falling statement are true or false ठीक है three one upon six plus four one upon three is equal to fifteen upon two ठीक है कि यह true है हमारे पास इसी से नीचे हमारे पास c वाला है 12 upon seven minus three upon एलसे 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 आप लेकि देखने यह भी फॉल्स है नंबर थार्ड है हमारे पास है यह हमारे पास है three upon seven minus three upon fourteen minus two upon twenty one के answer आजाएगा two upon five upon twenty one इसका एलसे है यह हमारे पास रॉंग और है ठीक है अब यह देखे आएट अपन थर्टी माइन फॉर अपन थर्टीनाइन प्वेंटी इस इकोल टू टुट्वेंटी अपन थर्टीनाइट इस टू ठीक है नंबर डी हमारे पास one upon two plus one upon three plus one upon four ठीक है यह हमने लेना है शो के बाद जैसे फर्स करके करना है तो नह पास क्या आजाएगा आंसर आ जाए गोई आंसर हमारे पास ही आएगा 13 अपॉन 2 तो हमारे पास यह पर एक है ठीक है अब आ जाते हैं नीचे एस आंसर ता गिवन ओप्स्टेंड 3 upon 13 plus 9 upon91 इस कालस्यम लेे सॉल्व करने से हमारे पास हमसर क्या है 30 upon91 कालस्यम लेंगे 13 के टेबल में 91 आता है ठीक है 13 70 बी है हमारे पास 26 अपॉन 57 माइनस 4 अपॉन 19 नाइन और 57 कल्सियम लेंगे और उपर जो हमारे पास आएगा उसका माइनस करेंगे ठीक है 19 के टेबल में 57 आता है 19 वान जा 19 और 19 ती जा 57 नाइन नबर सी है हमारे पास 18 आपन 15 प्लास 7 अपन 15 प्लास आपन 30 ऑके इसको भी इस वैसे सौल्व करना है शॉल करके आंसर आएगा वार पास 59 इस इन इन फ्रेक्षूं में इसको पहले हिं प्रॉपर फ्रेक्शन में लेकर आना है उसके बाद हमने लेना है ठीक है अफिर स आंसर के आएगा 6 upon 15 ठीक है अब लास्ट वारा देखें लास्ट वारा हमारे पास है 2 1 upon 3 minus 1 1 upon 10 minus 1 upon 6 इसको सॉल्ट करने से जो हमारे पास option है उनमें से एक भी answer नहीं आरा option ठीक है second one option जो हमारे पास जिस पे टिक किया है one two upon 30 है लेकिन बुक में लिखा हूँ है one one upon 30 तो उसके उपर one लिखा हूँ है उसको आप कट करके two लिखते है ठीक है यह चार कोस्टन है one two three बुक पे करने है और question number four आप लोग ने अपनी copies में करना है ठीक है लेकिन क्या जो हमारे पास one two three है वह आपने सारे solve करके check करना है ठीक है tick cross और blank filter कर लिए आपने लेकिन आप लोग खुद से करके देखेंगी तो आप आपकी practice हो जाएगी ठीक है इसा complete budget